आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं bollywood जगत की कुछ खास खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। रणवीर संग दिखी दीपिका, ब्लैकआउट फिल्म कपल ने जीता दिल। कियारा आडवाणी मना रही पहला करवा चौथ, पति सिद्धार्थ के लिए रखा व्रत, शेयर की मेहंदी की फोटो। शादी के बाद पहला करवा चौथ मना रही है दिलजीत कौर, एक्ट्रेस ने लगवाई पति के नाम की मेहंदी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। रणवीर संग दिखी दीपिका, ब्लैक आउट फिल्म कपल ने जीता दिल। जी हाँ, bollywood के पावर कपल दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह हाल ही में करण जौहर के शो कॉफी विद करण 8 में पहुंचे थे, जहां दोनों ने अपनी डेटिंग लाइफ और शादी को लेकर खुलकर बात की। शो में दोनों को लेकर उनके चाहने वाले बेहद खुश थे। हालांकि कई वजहों को लेकर दीपिका सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल भी हुई है। अब शो में आने के बाद इस खूबसूरत को कपल को रिलायंस इंडस्ट्रीज का मॉल जियो वर्ल्ड प्लाजा के के लॉन्चिंग इवेंट में एक साथ देखा गया। दोनों कपल गोल देते हुए काफी प्यारे लग रहे हैं। सोशल मीडिया पर सामने आए एक वीडियो में कपल मॉल में रैंप पर चलने के से लेकर अपने अनोखे फैशनेबल आउटफिट से सबका ध्यान खींचने में कामयाब दिखा। दोनों ही ब्लैक आउटफिट में काफी शानदार लग रहे थे। जी हाँ, जहां दीपिका ने एक off shoulder body hanging black चमकदार पोशाक पहनी थी और हमेशा की तरह बेहद खूबसूरत लग रही थी, वहीं दूसरी ओर रणवीर काफी आकर्षक लग रहे थे क्योंकि उन्होंने बिना शर्त वाली मैचिंग पैंट के साथ ब्लैक ब्लेजर पहन रखा था। दीप-, दीपवीर की स्टाइल अंदाज देखते ही बन रहा था। लगता है कि दीपिका अपनी करण जौहर के शो में जो गलती की थी वो वहां पर सुधार रही है। बीते कई दिनों से कपल नेगेटिव खबरों में है। हालांकि इस वीडियो को देखने के बाद इनके चाहने वाले खुश हो गए हैं। बता दें कि हाल ही में जब कॉफी विद करण में दीपिका अपने पति रणवीर संग पहुंची थी हुई तो उन्होंने बातचीत में एक खुलासा किया था। शो में उन्होंने बताया था कि शुरुआती दौर में उनके और रणवीर के बीच कोई कमिटमेंट नहीं था। ऐसे में उन्होंने और लोगों से भी मिलना जुलना जारी रखा, यानी वो रणवीर सिंह के अलावा और लोगों के साथ भी रिश्ते में थी। शो के दौरान जब करण ने दीपिका से उनके पहले के रिलेशनशिप के बारे में पूछा तो उन्होंने खुलकर बात की। उन्होंने बताया, मैंने तब तक कमिट नहीं किया जब तक रणवीर ने मुझे प्रपोज नहीं किया। इससे पहले हमारे बीच कोई कमिटमेंट नहीं था तो मैं दूसरे लोगों से भी मिलती थी, लेकिन मैं जितने लोगों से मिली कोई भी मुझे इंटरेस्टिंग नहीं लगा। मैं दूसरों से मिलती थी लेकिन मेरे दिमाग में हमेशा रणवीर ही रहते थे।
बढ़ते अगली खबर की ओर। कियारा आडवाणी मना रही पहला करवा चौथ, पति सिद्धार्थ के लिए रखा व्रत। जी हाँ, शेयर की मेहंदी की फोटो। bollywood एक्ट्रेस कियारा आडवाणी अपने पहले करवा चौथ के लिए काफी एक्साइटेड है। वो दो दिन पहले ही अपने पति सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ दिल्ली में अपने ससुराल भी पहुंच चुकी है। अब उन्होंने करवा चौथ के लिए मेहंदी लगाई है, जिसकी एक झलक उन्होंने अपने फैंस संग भी साझा की है। कियारा आडवाणी मना रही पहला करवा चौथ। जी हाँ, कियारा आडवाणी ने शेयर की मेहंदी की फोटो। पति सिद्धार्थ मल्होत्रा के लिए कियारा ने रखा व्रत। कियारा आडवाणी मना रही पहला करवा चौथ। कियारा आडवाणी और सिद्धार्थ मल्होत्रा दो दिन पहले मुंबई एयरपोर्ट पर देखे गए थे। दोनों दिल्ली में सिड के घर जा रहे थे। कपल ने इस साल सात फरवरी को सात फेरे लिए थे। ऐसे में इस साल जुग जुग जियो फिल्म एक्ट्रेस का ये पहला करवा चौथ है, जिसे वो अपने ससुराल में सेलिब्रेट कर रही है। वो अपने ससुराल में काफी इंजॉय कर रही है। ये लगातार सोशल मीडिया के जरिए फैंस को इसकी झलक भी दिखा रही है। कियारा आडवाणी ने शेयर की मेहंदी की फोटो। जी हाँ, अब सत्यप्रेम की कथा स्टार ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक फोटो शेयर किया, जिसमें उनकी मिनिमम मेहंदी देखी जा सकती है। कियारा ने अपने हाथ पर एक छोटा सा स्टार बनवाया है, जो देखने में काफी क्यूट लग रहा है। इससे पहले उन्होंने एक क्लिप शेयर की थी, जिसमें वो अपने ससुराल वालों के साथ दावत का लुत्फ उठाती दिखाई दे रही थी। कियारा ने एक पैनकेक की वीडियो क्लिप शेयर की थी, जिस पर वो ये ऊपर से शहद डालती नजर आ रही थी। इस पोस्ट करते हुए कियारा ने लिखा, फीस्ट डे। जी हाँ, पति सिद्धार्थ मल्होत्रा के लिए कियारा ने रखा व्रत। पूरे देश में आज यानी एक नवंबर को करवा चौथ का त्योहार मनाया जा रहा है। ये व्रत शादीशुदा महिला अपने पति के लंबी उम्र और सेहत के लिए रखती है। शेरशाह कपल का ये पहला करवा चौथ है। ऐसे में कियारा ने अपने पति सिद्धार्थ मल्होत्रा के लिए व्रत रखा है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। शादी के बाद पहला करवा चौथ मना रही दलजीत कौर एक्ट्रेस ने लगाई पति के नाम की मेहंदी। जी हाँ, आज देश भर में यानी एक नवंबर को करवा चौथ का त्योहार मनाया जा रहा है। आ-, आमजन से लेकर इस त्योहार की धूम bollywood गलियारों में भी खूब देखने को मिल रही है। इस साल कई से ऐसे एक्ट्रेस हैं जिसकी शादी के बाद पहला करवा चौथ व्रत होगा। इन्हीं में से एक है टीवी एक्ट्रेस दलजीत कौर भी है, जो विदेश में रहकर भी अपने पहला करवा चौथ सेलिब्रेट कर रही है। सोशल मीडिया पर दलजीत ने कुछ तस्वीरें शेयर की है, जिससे वो अपनी मेहंदी फ्लॉन्ट करती नजर आ रही है। शादी के बाद दलजीत कौर का पहला करवा चौथ। दलजीत कौर ने इसी साल मार्च में एनआरआई बिजनेसमैन निखिल पटेल से शादी की दूसरी बार अपना घर बसाया था। एक्ट्रेस शादी का केन्या जा बसी है, जहां आज वो अपना पहला करवा चौथ मना रही है। इसी खास मौके पर उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर किया है, जिसमें वो अपनी मेहंदी फ्लॉन्ट करती नजर आ रही है। दलजीत ने लगवाई पति के नाम की मेहंदी। जी हाँ, इस वीडियो में देखा जा सकता है कि दलजीत अपने हाथों में मेहंदी लगवा रही है और निखिल पटेल की बेटी भी सौतेली मम्मी को कंपनी देती नजर आ रही है। ये भी अपने हाथों में मेहंदी लगवा रही है। वीडियो के कैप्शन में एक्ट्रेस ने लिखा है, मेरे छोटे बच्चे मेरे करवा चौथ टीम के हम साथ में व्रत रख रहे हैं, साथ में इस त्योहार को सेलिब्रेट कर रहे हैं। इतना ही नहीं, हम खास प्यार और परंपरा के महत्व को सीख रहे हैं। इस साल करवा चौथ मेरे बच्चों के साथ पहले से कहीं ज्यादा स्पेशल है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ ये नरेश अंसारी के साथ नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।